हेलो एव्रीवन अगेन वेल्कम बैक टू माई यूट्यूब चैनल अग्रिकल्चुर एट अग्लैंस इस्टुडेंट आज मैं काफी दीनों के बाद वीडियो बना रही हूं उसका रीजन यह था थोड़ा सा टेकनिकल इश्यूस थी एडिटिंग अप अगेरा के प्रॉब्लम थी तो अब थोड़ा ठीक हो गया है तो आज मैं एक वीडियो लेकर आई हूं आप लोगों के लिए तो आज भी मैं इस बुक से आप लोगों को कुछ अब्जेक्टिव कोशिंस अगेरा बताऊंगी और इसके बाद से मैं कोशिश क करोगी कि जैसे पहले टॉपिक वाइज आप लोगों को पढ़ाती थी एक टॉपिक पर वैसी पढ़ाओ तो चलिए अपना वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं देखते हैं आज जी कुछ इंपॉर्टन कोशिंस देख लेते हैं तो तो इस्टुएंट देखिए ये दो हजार तेरा का मेमरी बेस्ट कोशिंट पेपर है आइसी आर आई पीएसडी का तो इसमें कुछ इंपॉर्टन कोशिंस हम देख लेते हैं जैसे कि पहले लिखा है वो इस दे प्रिजिंट चेयर मैं ऑफ प्रोटेक्शन ऑफ प्लांट वाराइटीज और फार्मर्स राइट अथार जिखते हैं गीए दो हॉजार तेरा के पेपर है तो उस टाइम के प्रिजेंट चेयर मैं पुचा था तो उस टाइम डॉक्टेर ऑर Bana तहाen और अगर अभी के देखा जाया या फिर अभी प्रिजेंट टाइम में देखा जाया तो पीपी अफ्रार के जेर मैं है वह सेकेंड Q. Is another नेम फोर् विटामिन या याा फिल आएसे कह लिए केमिकल नेम होता है वह क्या है तो विटामिन का आंशर होगा को बामन होगा पूह नैसे नैसीन नाइसन को लावजाता है सब्सक्त, उसी तरीके से फाइरडॉक्सिकल फॉस्वेट विटामिन बी सिक्स को गयते हैं और आइबो फ्लामिन बीटू को कहते हैं यह चार जो ऑप्शन गिवन है विटामिन बी कॉंप्लेक्स से ही रिलेटेड ऑप्शन दिये गए थे थर्ड कोशन है दा लार्जेस्ट शेर इंडा इंडियास फार्म एक्सपोर्ट ओर्निंग इन यह तुथाउजन इलेवन त्वास फ्लामिन वह कहां से था गवर्गाम से था थी के यह विराइटी दी गई थी उसी से रिलेटेड कोशन से और फॉर्थ वाला कोशन है दे नैश यह थैसा था थी नास्ट सब्सक्राइब भॉटेंबुर ज.. का नाम ले गई है बात में थी जवास का नाम के अस्का नाम क्या था ? बात में तो नाम था तो तो उसका नाम था project directorate of biological cracked old control कंट्रोल यह भी मैं पहले से लिख दिए हूँ यहाँ पर क्या था पहले प्रोजेक्ट डारेक्ट ट्रेट ऑफ बाइलोजिकल कंट्रोल अब यह एंबी आर के नाम से जाना था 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 है नाशनल वीर आफ अग्रिकल्चरिल इंपॉर्टेंट इंसेक्ट जो की लिखा हुआ है दा मोस्त इंपॉर्टेंट शक इंप्टेंट जो सख करते हैं कॉर्टेंग और राइस में उनकी नेम पूछाता है तो सारे ओप्शन में दो दो मिस्त नो राइस दोनों पूछा है तो दोदो ऐप्शन थे तो इसका जो आंसर भी है एपस गॉस्पी एंड और राइस यह सकिंग पेस्ट है और राइस जैसे कि और राइसम से डाइमम राइस का बटाइंगल नेम होता है तो उसी से एक तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं और राइसी लिखा हुआ है तो जो आंसर यह भी वाला इसका करेक्ट आंसर होगा इसमें से कौनसा माइक्रोगनिसम होता है जो केंट फूर्ट में पॉइसनिंग कॉस करता है तो इसका आंसर जो सी वाला है क्लॉस्टीडियम बोटुलाइनम यह आंसर करेक्ट होगा इसटियर्ण कोंगे पेपर हो वाँप इनसर बिशाप्ट वाले चैप्टर से या फिर टॉपिक्स से दो चार कॉस्टिन तो पूछे जाते हैं चाहे लिख om Colton चीन में राझ में आसर वाले से रिलेटडावा चारप है चैज्टों और से पूछाई जाता है अब हम लोग सेवन कोश्चन देख लेते हैं दा कॉश्च ऑफ ग्रेट बेंगॉल फैमाइन वाज जो ग्रेट बेंगॉल फैमाइन हुआ था उसका जो कारण क्या था वह था ब्राउन स्पॉर्ट ऑफ राइस तो आंसर नंबर भी इसका करक्ट आंसर हो जोगा ननवदा अबब होगा ठीक है अब हम लोग कोश्चन देख लेते हैं नाइन वाला ए वाइरस फ्री क्लोन फॉर्म वाइरस इंस्पेक्टेद प्रांट कैन बी ऑप्टेंड बाइं कहां से ऑप्टेंड किया जाता है नेक्स्टेंड विच अब फॉलिंग इस नाट अब्जेक्टिव ऑफ नैशनल फूर्ड सेक्योरिटी मिशन जो नाशनल फूर्ड सेक्योरिटी मिशन था उनमें से यह जो चार ऑप्शन इवन इनमें से कौन सा ऑप्शन गला थे मिन्स इसमें से कौन सा ऑब्जेक्ट अब्जेक्टिव नहीं था तो इसका जो अंसर एग मार्क नेट एपोर्टल फॉर्टर दिस्सेमिनेशन ऑफ अगरी कुल्चुरल मार्केटिंग इंफॉमेशन इस जॉइंड इन्वेडर ऑफ किसका है वो डीमाई एंड मिनिस्ट्री ऑफ एगरी कल्चर का है अब यहां पर हम लोग कुछ खुशन देख लेते हैं यह फॉड़ीन वाला कुशन ने फॉश्ट कांसेट वॉज प्रपोस बाई पार्मर का जो फॉश्ट कांसेट हो वो किसके दौर प्रपोस किया गया था तो इसके जो कुछ आप आप आप्शन की वैन है यहांपर आप уєdalegons, Niels rolling, Robert Chamber, Indira Gandhi, तो इसका जो झो आंसर नोरा रही मुशन क्या था है और स्टीर को परोपूस कि दोरा किया था के दवारा ओके अब हम लोग कोशन देख लेते हैं यहां पर कोशन नमबर जो 19 है यहां पर देख लिजा है आप लोग दाव है ट्रोस इस वसक्षान किया गया था वह इसका आंसर जी एस तर यह बहुत बैसिक सा कोशन है सब्सक्राइब को अगर आप साइंस के स्टूड़न रहे हैं तो फिर आप 12 में ही इसको पढ़े होंगे कुछ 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 ने स्टूड़ने से डाल दी आते हैं कि जो सारे बच्चे कर ले 18 वालो कोशन देख लिए जिए आप लोग पढ़े और देख लेते हैं जिसका और आप लोग पढ़े भी होंगे से कि the highest per capita consumption of flowers in the world is in world में जो तो पर-capita consumption होता है यह लावर का वह कहां होता है वह स्वेजल लांड में होता है 32 वाला कोशन देख लिए जी विच ऑफ देख लिए इस वेरी रिच सोर्स ओ बिटेलन पिगमेंट विटेलन पिगमेंट का सबसे रिच सोर्स कौन सा होता है इन उप्शन में से रैडिश कैरट रैड कैबिश और बीटूर्स तो बीटूर्स इसका करक्ता अंसर होगा कि यहां पर 25 वाला कोशन देख लिए विच आप दा फॉलोइंग फर्टिलाइजर इस नौट प्रोडिउस इन इंडिया इसमें से कौन सा फर्टिलाइजर इंडिया में प्रोडिउस नहीं होता है तो उसका होगा मियूर्ड ऑफ पॉटास मियूर्ड ऑफ पॉटास जो जो इसको एमोपी भी बोलते हैं इंडिया में प्रोडियूस नहीं होता है बाकी डीएपी डायमोनियो फॉस्फेड यूरिया और टीएसपी ये तीनों प्रोडियूस होते हैं मैं अपना वीडियो यहीं पर अंड करती हूं और मैं पक्का जो है नेक्स टाइम किसी स्पेसिफिक टॉपिक पर पर्टिकलर टॉपिक पर वीडियो लेकर के आऊंगी और कमेंट सेक्षिन में भी मैं देखिया आप लोग बहुत सारे कमेंट के एक वीडियो पर कमेंट किय कोशिश करूंगे कि आपको कमेंट सेक्षिन से ही कोशिन वगारा उठाकर या फिर टॉपिक उठाकर किया उस पर वीडियो बनाओ तो अपना वीडियो मैं यहीं पर अंड करती हूं अगर आपको वीडियो अच्छे लगी हो तो प्लीज एक बार लाइक ज़रूर करिएगा और अपने फ्रिंड सेक्षिल के बीच में प्लीज एक बार शेयर कर दीजेगा और अगर आप में चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत बुलिएगा थैंक यू